गाइस अपने पिछले वीडियो में हम लोगों ने देखा था कि एक threadlist.php नामक फाइल थी जो कि एक कैटेगरी के सारे क्वेश्चंस को डिस्प्ले करती है, ठीक है। तो यहाँ पर ब्राउज क्वेश्चंस मैंने लिखा था, वो क्या करता है, सारे के सारे क्वेश्चंस को एक कैटेगरी के हिसाब से बता देता है। तो मुझे यहाँ पर सबसे पहले क्या करना है कि थ्रेड लिस्ट को एक कैटेगरी पास करनी है और वो कैटेगरी पास करने के बाद उस कैटेगरी की सारी इन्फॉर्मेशन मुझे निकालनी है। किस हिसाब से निकालनी है, मुझे उस कैटेगरी की सारी इन्फॉर्मेशन निकालनी है। यहाँ पर जैसे कि welcome to Python forums लिखा है, पाइथन के क्वेश्चंस यहाँ पर आएंगे। फिर अगर मेरे पास यहाँ पे जावास्क्रिप्ट फोरम होता तो जावास्क्रिप्ट के सारे क्वेश्चंस यहाँ पर आते हैं। और ये जो मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है, मैं चाहता हूँ ये डायनामिकली डेटाबेस से निकले। तो ये सारे काम मुझे करने के लिए अपने होम पर यहाँ पर ये जो सारी कैटेगरीज लिख कर आ रही हैं, मुझे यहाँ पर करना क्या है कि अगर इस पर कोई लिंक पे क्लिक करे, जावास्क्रिप्ट या फिर व्यू थ्रेड्स पे कोई लिंक पे क्लिक करे, तो क्या होना चाहिए, थ्रेड लिस्ट में मुझे उस कैटेगरी का नाम पता चल जाना चाहिए। तो मैं यहाँ पर करूँगा क्या है, तो कैटेगरी का जो आईडी है वो पास कर दूंगा, या फिर क्या पास करूँगा, कैटेगरी का जो आईडी पास करूँगा। इनफैक्ट आईडी ही हमारा जो कैटेगरी का यूनिक आइडेंटिफायर है वो है। तो सबसे पहले यहाँ पर इंडेक्स में आ जाते हैं और वो जो वाइल लूप मैंने यहाँ पर लगाया था, मैं यहाँ पर करूँगा क्या, मैं कहूँगा कि यार कोई भी अगर क्लिक करता है एच वन के कार्ड टाइटल पे, तो मैं एच वन के जो कार्ड टाइटल है उसको एक लिंक बना देता हूँ। मैं यहाँ पर ए लिख देता हूँ और यहाँ पर मैं इस तरह से वापस से ए लिख देता हूँ। यहाँ पर मैं लिख देता हूँ, थोड़ा जूम कर लेते हैं यार, आपको दिखाने के लिए थोड़ा जूम इन करना ज़रूरी है। H ref is equal to लिख देता हूँ स्लैश थ्रेड लिस्ट, ठीक है, कुछ इस तरह से लिख दिया मैंने, ठीक है। आ, ये नहीं, यहाँ पर कहाँ गया मेरा I discuss, reload किया तो ये देखो यहाँ पर इसका कलर भी चेंज हो गया जो कि चलता है, ठीक है। और व्यू थ्रेड्स पे अगर कोई क्लिक करे वो भी मैं चाहता हूँ कि उसका भी एच आर एफ जो है वो ये होना चाहिए। लेकिन एच आर एफ ये होने के साथ साथ मैं यहाँ पर एक कैटेगरी दूंगा, मैं कहूँगा question mark cat I D is equal to, और कैट I D मेरी क्या होगी, मेरी कैट I D होने वाली है जो मेरी कैटेगरी का सीरियल नंबर है वो, तो रो का जो सीरियल नंबर है वो होने वाला है मेरा कैट आईडी। तो मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पर आईडी लिख देता हूँ, उसमें मैं कैटेगरी आईडी जो है वो लिख दूंगा। तो बेसिकली हर कैटेगरी की एक आईडी होगी, जिस तरह से नाम और डिस्क्रिप्शन है हर कैटेगरी का, उसी तरह हर कैटेगरी की एक आईडी होगी। तो वो आईडी मैं बेसिकली क्या कर रहा हूँ, उसको मैं पास कर दे रहा हूँ अपने थ्रेड लिस्ट को, ताकि उसे पता चल जाए कि ये कौन सी वाली रो है मेरी कैटेगरीज वाली टेबल की, ठीक है। तो अगर जेंगो वाली रो है तो उसे पता चल जाएगा जेंगो वाली रो है, वो जेंगो के सारे क्वेश्चंस को डिस्प्ले करेगा। तो ये मैंने अभी यहाँ पर कर दिया, ठीक है। चलो ये तो अच्छा हो गया। अभी cat I D is equal to मुझे यहाँ पर अब वैल्यू चाहिए, तो मैं करूँगा क्या, cat I D is equal to यहाँ पर बिल्कुल वही करूँगा जो कि मैंने यहाँ पर किया, इसको इस तरह से करूँगा और यहाँ पर कैट की जगह मैं लिख दूंगा I D.
और ये स्ट्रिंग कंकैटिनेशन कैसे हो रहा है इसको आप लोग थोड़ा ध्यान से देखो। ये पूरी जो जगह है ये पूरी एक स्ट्रिंग है सिंगल कोट में मेरी, और उसमें जुड़ रही है आईडी, उसमें जुड़ रही है ये वाली स्ट्रिंग जो कि मैंने सिंगल कोट में डाली है। तो ये थोड़ा सा आपको ध्यान से देखना पड़ सकता है। अब इसको अगर मैं रिलोड कर दूँ, अब यहाँ पर मैं एक चीज़ और करना चाहूँगा, cat I D is equal to ये जो मैंने यहाँ पर लिखा है cat I D is equal to यहाँ पर भी मुझे डालना है। इनफैक्ट कैट I D से मुझे पूरा यहाँ तक डालना है इसको। तो ये थोड़ा सा आप लोगों के लिए कॉम्प्लिकेटेड हो सकता है अगर आप लोग एक बिगिनर हैं, आपको थोड़ी सी प्रॉब्लम यहाँ पर हो सकती है अगर आप लोग cat I D is equal to I D जो है उसको सही से अगर नहीं डालते हो तो, ठीक है। लेकिन अगर डाल पा रहे हो आप सही से तो डाल पाओगे अगर स्ट्रिंग कंकैटिनेशन सही से सुना है आपने मेरा वीडियो तो, ठीक है। तो यहाँ तो जो है कोई दिक्कत होनी नहीं चाहिए, बहुत सिंपल है ये। यहाँ पर मैंने सेव किया, अगर कोई गड़बड़ होती यहाँ पर तो मुझे एरर मिल जाएगा, जो कि मुझे मिलेगा नहीं। I am very confident मुझे नहीं मिलेगा एरर, क्योंकि यहाँ पर बिल्कुल सही से मैंने सारे काम किए हैं। और जब आप होते हो बहुत सारे कॉन्फिडेंट तो आपका जो है बिल्कुल भी एरर नहीं आता है। तो देखो यहाँ पर मैंने व्यू थ्रेड्स किया तो slash thread list dot P H P आ गया। तो मुझे slash thread list dot P H P नहीं लिखना है, स्लैश हटा देता हूँ, क्योंकि जो मेरी वेबसाइट है उसका रूट है स्लैश फोरम। अगर मैं एक सर्वर पे होता तो शायद ही चल जाता। तो मैं बैक जाऊँगा, रिलोड करूँगा और यहाँ पे जो इमेजेस हैं इनका रेजोल्यूशन थोड़ा कम कर देता हूँ यार, ये थोड़ी सी दिक्कत क्रिएट कर रहे हैं मेरे लिए। तो मैं करूँगा क्या, यहाँ पर कहाँ गया मेरा अनस्प्लैश एपीआई, मेरी अनस्प्लैश एपीआई ये रही, 400 क्रॉस थर्टी है ना, क्या है 300 है, 200 100 कर देता हूँ उसको, ठीक है। अभी मैं रिलोड करूँगा तो थोड़े से इमेजेस का जो साइज़ है वो थोड़ा कम कर दिया है मैंने, तो शायद जल्दी थोड़ा आ जाए। तो मेरा इंटरनेट भी स्लो है एक्चुअली, तो उसकी वजह से भी प्रॉब्लम हो रही है थोड़ी बहुत। तो व्यू थ्रेड पे मैंने क्लिक किया तो देखो ये वाला फोरम खुल गया। ये क्लिक किया तो देखो U R L cat I D is equal to three pass हो गई। अगर मैं ये खोलूँ तो देखो cat I D is equal to one pass हो गई। तो अलग अलग कैटेगरी पास हो रही है और अलग अलग क्वेश्चन होंगे अलग अलग कैटेगरी के, ठीक है। तो यहाँ पर होगा क्या कि अगर आप लोग इस तरह से इसको यूज़ कर रहे हो, जैसे मैंने यहाँ पर व्यू थ्रेड्स किया, तो मैं चाहूँगा कि अभी यहाँ पर पाइथन ना आए। अगर मैं क्लिक कर रहा हूँ जावास्क्रिप्ट पर, अभी यहाँ पर पाइथन आ रहा है, तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, जो कैट आईडी मेरी है इसमें से इन्फॉर्मेशन एक्सट्रैक्ट करके इस पेज पर रेंडर करूँगा और क्वेश्चंस भी रेंडर करूँगा डायनामिकली, ठीक है। वो चीज़ मैं कैसे करूँगा आप देखते जाओ भी यहाँ पर। जो मेरा thread list dot P H P है, मैं करूँगा क्या, D B connect dot P H P तो मैंने कर ही रखा है। मैं कहूँगा कि सेलेक्ट कर लो, क्या सेलेक्ट कर लो, अरे सेलेक्ट कर लो, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ एक minute, where I D is equal to where category underscore I D is equal to four, मान लो मैंने ये 4 कर दिया, तो ये कह रहा है लो जी आपका जो कैटेगरी I D 4 है वो ये है आपकी इन्फॉर्मेशन। तो इस तरह से मैं इस सीक्वल को कॉपी करूंगा और इस सीक्वल को एग्जीक्यूट भी करूंगा। तो देखो कहाँ एग्जीक्यूट कर रहा हूँ मैं, इसको देखना आप। मैं यहाँ पर क्या करूँगा, मैं कुछ इस तरह से इसको बना रहा हूँ और मैं कर क्या रहा हूँ, मैं यहाँ पर कह रहा हूँ कि भाई देखो ऐसा ये सीक्वल जो है उसको मुझे एग्जीक्यूट करना है और मैंने यहाँ पर ये काम ऑलरेडी किया है, तो मैं करूँगा क्या, इसको इस तरह से कॉपी कर लूँगा। कॉपी किया इसको मैंने और इसको यहाँ पर मैं पेस्ट भी कर दूँगा और ये जो मेरी सीक्वल है इसको रिप्लेस कर दूँगा इससे। मैं बस एक काम यहाँ पर करने वाला हूँ, वो ये करने वाला हूँ कि यहाँ पर मैं डॉलर आईडी डाल दूँगा और मैं उसी के साथ साथ यहाँ पर लिखूँगा dollar ID is equal to dollar underscore get. अब ये क्या है, अरे जो गेट रिक्वेस्ट होती है उसके यूआरएल में जो मेरी आईडी है जो कि मैंने पास करी है, यहाँ पर देखो, यहाँ पर देखो ना कैट आईडी वो है ये। तो मैंने कैट आईडी के नाम से किया है पास इसको, तो यहाँ पर ये कैट आईडी इस तरह से आ जाएगी। और मैं कह रहा हूँ कैटेगरी आईडी जब मेरी आईडी है वहाँ पर मेरी जो सीक्वल है उसको करता है एग्जीक्यूट। I think यहाँ तक जो है सब चीज़ें ठीक हो जाएंगी, ठीक है। यहाँ तक आप लोगों को पता होगा मैं क्या कर रहा हूँ। अब ये काम मैंने किया, ठीक है, मैंने ये काम किया। अब मैं क्या करूँगा, वाइल लूप के अंदर सबसे पहले जो मेरी कैटेगरी टाइटल है, यानी कि जो मेरी कैटेगरी है, क्या नाम रखा मैंने उसका डेटाबेस में देख लेता हूँ जाके, कैटेगरी नेम रखा है, कैटेगरी नेम रख लेता हूँ। तो मैं कैट नेम के नाम से एक वेरिएबल बनाता हूँ, मैं कहूँगा रो कैटेगरी अंडरस्कोर नेम और यहाँ पर डॉलर लगाना बहुत ज़रूरी है। फिर उसी के साथ साथ मैं क्या करूँगा, मैंने कैट नेम रख दिया ये, फिर मैं कैट डी ई एस सी रखूँगा, यहाँ पर लिख दूँगा डिस्क्रिप्शन, और उसी के साथ साथ मुझे कुछ और चाहिए होगा तो मैं देख लूँगा, अगर चाहिए होगा तो मैं ले लूँगा उसको। तो यहाँ पर PHP हम इस तरह से लिखेंगे, लिख देंगे एको डॉलर कैट नेम, जैसे कि आप देख रहे हो यहाँ पर। अब मेरा कैटेगरी का नेम जो है वो डायनामिक होना चाहिए, जावास्क्रिप्ट फोरम्स, देखो कैट I D to था तो जावास्क्रिप्ट फोरम्स आ गया। फिर उसके बाद जैंगो पे मैं क्लिक करूँगा यहाँ पर, तो देखो जैंगो फोरम्स आ गया। तो इस हिसाब से ये जो है डायनामिकली मेरा जो है वो आ रहा है, ठीक है। तो welcome to Django forums, React is awesome ये लिख कर आ रहा है। होम पे मैं वापस से जाऊँगा, फ्लास्क के व्यू थ्रेड्स करूँगा अगर, तो यहाँ पर देखो फ्लास्क फोरम्स आ गया। अब यहाँ पर जो डिस्क्रिप्शन है इसको भी डायनामिक करना है, तो वो भी करते हैं, चलो वो भी कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा, इसको इस तरह से कॉपी करूँगा और यहाँ पर इसको पेस्ट कर दूँगा और कैट डी ई एस सी रख दूंगा इसका नाम, ठीक है। रिलोड किया तो देखो ये this is another Python framework लिख कर आ गया। तो जो भी मैंने करस्पॉन्डिंग डिस्क्रिप्शन डाला हुआ है उसका वो लिख कर आ जाएगा। अब फॉर सम रीज़न मेरी इमेजेस यहाँ पर लोड नहीं कर रहे हैं और ये मेरा बहुत दिमाग ख़राब कर रहे हैं। मेरा इंटरनेट स्लो है या तो, या फिर अनस्प्लैश की एपीआई जो है वो थ्रॉटल कर गई है, वो मुझे स्पीड नहीं दे रही है, जो भी रीज़न है मुझे नहीं पता। मैं क्या करूँगा, जो इमेजेस आ रहे हैं मेरे अनस्प्लैश से, इनको मैं कर लूँगा डाउनलोड, एक बार एक बार डाउनलोड कर लूँगा इनको और उसके बाद यहाँ पर मैं लगा दूँगा और वन टू थ्री फोर से लेके पूरा नाइन तक मैं रख दूँगा उसको और मैं उसको रीयूज़ करता जाऊँगा, कोई भी मैं उसमें डाल दूँगा, ठीक है, इमेज। तो मैं यहाँ पर कर क्या रहा हूँ, मैं यहाँ पर मान लो कैट डी ई एस सी मैंने लिखा है, सब कुछ मेरा सही सही आ रहा है। अब यहाँ पर देखो ये धीरे धीरे करके डाउनलोड हो रही है इमेजेस। मैं इसको वापस से इसका जो साइज़ है वो दे देता हूँ, चार सौ तीन सौ दे देता हूँ एपीआई का साइज़, क्योंकि मैं क्या करने वाला हूँ, जो नेक्स्ट टाइम मेरा इमेज रेंडर होगा मैं डाउनलोड कर लूँगा उसको और ये प्रॉब्लम जो है फिर मेरी चली जाएगी। तो मैं इसको रिलोड कर रहा हूँ यहाँ पर, और ये इमेजेस जो है वो डाउनलोड हो जाएंगे। और जैसे ही इमेजेस डाउनलोड हो जाएंगे मैं क्या करूँगा, इनको डिस्क में सेव कर लूँगा। अब ये यहाँ पर डाउनलोड हो चुके हैं, मैं यहाँ पर राइट क्लिक करके इनको सेव इमेजेस कर दूंगा, कार्ड वन कार्ड टू, उसके बाद मैं यहाँ पर कर दूंगा कार्ड फोर, और card four I think already है तो मैं कार्ड फाइव कर दूंगा, कार्ड फाइव इसको कर दूंगा मैं, और इसके बाद इसको मैं कार्ड से सिक्स कर दूंगा, कार्ड सिक्स, कार्ड सिक्स, इसके बाद इसको मैं कर दूंगा सेव इमेजेस कार्ड सेवन, और इसको कार्ड एट, ठीक है। और एक फोरम में मेरे हिसाब से बहुत सारी कैटेगरीज अगर आ भी गई तो ज़्यादा से ज़्यादा पचास साठ कैटेगरीज आ जाएंगी, जब बहुत ज़्यादा आ गई अगर तो, इससे ज़्यादा तो कैटेगरीज आएंगी नहीं, थ्रेड्स भले ही बहुत सारे आते जाएँ लेकिन कैटेगरीज इतनी नहीं आएंगी, ठीक है। तो मैं यहाँ पर करूँगा क्या, अब ये जो मैंने कार्ड्स डाउनलोड किए हैं, मैं अनस्प्लैश एपीआई को यूज़ ना करते हुए यहाँ पे मैं कहूँगा कि इमेज को यूज़ करो। मैं कहूँगा भाई देखो ऐसा है I M G slash card dash, और डैश के बाद ले लो, क्या लोगे डैश के बाद, डैश के बाद वो ले लो, नंबर ले लो, जो भी नंबर है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर लिख दूंगा डॉट, और जो, जो भी कैट आईडी है मेरी, कैट आईडी, आईडी मैंने किस नाम से लिखी है, आईडी के नाम से लिखी है, डॉलर आईडी, और उसके बाद मैं कहूँगा इसको कॉन्कैटिनेट कर दो डॉट जेपीजी से। तो बेसिकली मैंने क्या किया है कि जो मैंने अभी सेलेक्ट किया है वो एक स्ट्रिंग है जो कि जुड़ रही है इस स्ट्रिंग में, जो कि मैंने अभी सेलेक्ट किया है, देखो ध्यान से। फिर ये भी एक स्ट्रिंग है, इसमें ये जुड़ रहा है, तो डॉट का मतलब होता है कॉन्कैटिनेशन, इसमें ये जुड़ रहा है, इसमें ये जुड़ रहा है। और अब देखना यहाँ पर ये कितनी तेज़ लोड होते हैं, क्योंकि मैंने इसको अभी अनस्प्लैश एपीआई से नहीं लिया है। ओके, तो ये लोड ही नहीं हुए, wow. Open image in new tab करता हूँ, forum slash I M G slash card one dot J P G. Okay, तो यहाँ पर एक प्रॉब्लम आ रही है, मुझे इसको बंद भी करना पड़ेगा, मैंने इसको बंद नहीं किया है। देखो यहाँ पर मैंने एक गड़बड़ कर दी है, S R C is equal to ये किया है और डॉट जे पी जी किया है, और ये जो कैट डॉट कोडिंग है इसको पूरे को हटाना पड़ेगा, क्योंकि मैं अब कैटेगरी नहीं दे रहा हूँ, कैटेगरी के हिसाब से मैं लेकर नहीं आ रहा हूँ अपनी इमेज को। तो मैं यहाँ पर करूँगा क्या, मैं कहूँगा कि भाई ये डॉट जे पी जी इसमें जोड़ दो और उसके बाद दे दो क्लास इज इक्वल टू ये। समझ रहे हो आप क्या क्या हो रहा है यहाँ पर। पहले मैं क्या कर रहा था, अनस्प्लैश एपीआई यूज़ कर रहा था, तो इसलिए मुझे वो कैटेगरी लगानी पड़ रही थी। लेकिन अभी मैंने क्या किया है, मैंने इसको डायरेक्टली अभी भी देखो काम नहीं कर रहा है, अभी भी दिक्कत है इसमें, इसकी एच टी एम एल सही से जनरेट नहीं हो रही है। तो मुझे क्या करना है कि डबल कोट से स्टार्ट हुआ, सबसे पहले तो डबल कोट से एंड करना है इसको, ठीक है, शायद अब काम करे। तो ये स्ट्रिंग कंकैटिनेशन है बेसिकली, इससे ज़्यादा कुछ नहीं है, तो बिल्कुल भी घबराना मत। तो मुझे करना क्या है यहाँ पर, ये जो एच टी एम एल आप लोग देख रहे हो, right click view page source, ये जनरेट करनी है बस। तो ये जहाँ सही से जनरेट हो जाती है, कहाँ गई मेरी इमेज, ये चीज़, ये लाइन मुझे स्ट्रिंग कंकैटिनेशन, कंकैटिनेशन से जनरेट करनी है, ठीक है। एक बार मैंने स्ट्रिंग कंकैटिनेशन से ये लाइन जनरेट कर ली तो मेरा काम जो है वो हो जाएगा। तो ऑल्ट इज इक्वल टू आप लोग कैटेगरी डाल दो, आप ऐसे डाल दो इमेज फॉर कैटेगरी और उसके बाद स्पेस देके कैटेगरी का नाम भी डाल सकते हो, जो कि मैं नहीं डाल रहा हूँ, ठीक है। फॉर दिस कैटेगरी लिख देता हूँ। ऑल्ट का मतलब होता है कि अगर आपकी इमेज नहीं हो पाई डाउनलोड तब उसकी जगह क्या टेक्स्ट दिखाना है, बस यही होता है ऑल्ट, इससे ज़्यादा कुछ नहीं होता है, ठीक है। ऑलराइट गाइस, तो इस वीडियो में हम लोगों ने अभी तक किया क्या कि ये जो स्लाइडर था ये तो हमने ऑलरेडी अनस्प्लैश से हटा के लगाया है यहाँ पर। फिर उसके बाद हमने यहाँ पर ये जो सारी इमेजेस थी इनको स्टैटिकली लोड किया है। तो ये जो हमारे कार्ड इमेजेस हैं ये अब डायनामिक नहीं रही, ये मैंने अभी यहाँ पर स्टैटिक कर दी हैं क्योंकि मैं यहाँ पर इनको फास्ट लोड करना चाह रहा था। अनस्प्लैश की API for some reason slow काम कर रही थी। अब मैं रिएक्ट जेएस पे क्लिक कर रहा हूँ तो यहाँ पर रिएक्ट जेएस और उसका जो यहाँ पर मैंने डिस्क्रिप्शन लिखा है वो लिख कर आ रहा है। उसके बाद अगर मैं यहाँ पर क्लिक करूँ जावास्क्रिप्ट में तो जावास्क्रिप्ट फोरम्स लिख कर आ रहा है। उसके बाद मैं क्लिक करूँ जेंगो फोरम्स में तो जेंगो फोरम्स और उसका जो यहाँ पर डिस्क्रिप्शन है वो लिख कर आ रहा है। अब अगर मैं डेटाबेस में जेंगो का चेंज भी कर देता हूँ मान लो, तो मैं यहाँ पर एक काम करता हूँ, लिखता हूँ व्हाट इज़ जेंगो, तो मैं यहाँ पर ये पूरा का पूरा काम कर देता हूँ, कॉपी कर देता हूँ। कॉपी किया, जेंगो के डिस्क्रिप्शन में डाला और अब मैं रिलोड करूँगा तो ये डिस्क्रिप्शन यहाँ पर आ जाएगा। देखो आ गया ना। तो अभी मैंने क्या कर दिया, इसको डेटाबेस से कनेक्ट कर दिया। अभी सब कुछ जो डेटा आ रहा है वो डेटाबेस से आ रहा है। अब अगली स्टेप होगी कि हमारे क्वेश्चंस जो हैं, जो थ्रेड्स हैं, वो कहाँ पर हमारे आएंगे, कहाँ पर हम लोग इसको स्टोर करेंगे, वो कौन सी टेबल होगी जहाँ स्टोर करेंगे, और स्टोर किया जहाँ पर फिर फेच कैसे करेंगे। फेच तो बड़े आराम से कर लेंगे, हम कह देंगे कि भाई इस कैटेगरी का जो क्वेश्चन है वो दे दो हमको, और वो हम सारे के सारे लिस्ट करा देंगे यहाँ पर। और लिस्ट कराने के बाद सिंपली हम लोग एक बार लिस्ट करा दी हमने इन सबको, फिर हम लोग इन क्वेश्चंस को भी एक एक करके क्वेश्चन का पेज बना देंगे जहाँ पर सारे यूज़र के कॉमेंट्स होंगे। तो काफ़ी ज़्यादा मज़ा आने वाला है इस प्रोजेक्ट में आगे, और इस फोरम को बनाते हैं आगे। तो अभी के लिए गाइस मैं कहूँगा इस वीडियो में इतना ही। अगर ये playlist आप लोगों ने एक्सेस नहीं करी है तो ज़रूर कर लो यार एक्सेस जल्दी से इस playlist को, क्योंकि यहाँ पर मैं स्टेप बाय स्टेप सारे वीडियोस डाल रहा हूँ, एक एक करके आप लोगों को बता रहा हूँ, पूरा PHP स्टार्टिंग से लेकर एंड तक आप लोगों को सिखा रहा हूँ। सो playlist एक्सेस करके मुझे प्लीज़ एक थम्स अप ज़रूर दे देना। और बहुत सारे लोग हैं, मैंने एनालिटिक्स देखा, जो बहुत सारे लोग हैं वो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हुए हैं। तो अगर अगर आपको लगता है कि आपको इस सब्सक्राइब का ऑप्शन दिख रहा है नीचे, तो उस पर क्लिक कर दो, क्योंकि यार अगर आप लोगों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल तो आप लोग को सब्सक्राइब कर लेना चाहिए। आप लोगों ने काफ़ी सपोर्ट किया है अभी तक इस चैनल पर, और PHP के वीडियोस में भी आप लोगों ने काफ़ी पसंद किया है इन सब चीज़ों को, काफ़ी अच्छा लगता है मुझे दिल से। इस वीडियो को थम्स अप ज़रूर दे देना और playlist अपने लिए एक्सेस ज़रूर कर लेना। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.